गुड इवनिंग सभी प्यारे बच्चों को क्या मेरी वाइज क्लियर है क्या मेरी वाइज क्लियर है यारे तो है ना बहुत ही क्लियर आरी है मेरे फॉन में तो कैसे हैं भाई सारे लोग कल के लिए बहुत बहुत सौरी और आज हमने व्यवस्ता कर ली है आपके लिए अनुराग जत्तिन कुमार शाक्षी अंजली कीलर बॉय देव राज अधित्य अंजली अमेंद्र अमन जत्तिन अधित्य शेंग स्वागत है एक बार और आपका मैंक रावत की यूट्यूब चनल पर गुड़ इबनिंग अनुराग बटा आज अब फटा बड़ से इंफोर्मेशन देदो बाकी बच्चों को कि आज लाइब क्लास स्टार्ट हो चुकी है तो सभ घ्राव कि यूट्य बच्चे लाइब आ जाएंगे बिटा अगुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग मनेश पंकजगौर गूड इवनिंग गूड इवनिंग लाव यादव अमन प्रजापती बिटा सारे बच्चे सुन लेंगे ध्यान से इस स्रीज की हमारी लेक्चर 10 है और लेक्चर 10 से पहले भी 31 लेक्चर जो दूसरे चैनल में हुए हैं वह भी आपको देखने कंप्लीट कोर्स के लिए दस लेक्चर इस चैनल पर भी होगे यानि 31 आपके हुए है इंडियन रोजगार जिसका नाम करने भी चेंज कर दिया है हमने किस नाम से डिफेंस सिख्चा नाम से ठीक है 31 लेक्चर डिफेंस सिख्चा में है हिए रहा डिफेंस सिख्चा में है ठीक है बटा तो पहला लेक्चर एपी जी पी एंड एच पी का हमारा आज होने वाला है तो बिना देरी के सबसे पहले वो बच्चे जो चैनल पर नए जुड़ते हैं और चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें हैं रैड वाला होता है नीचे लिख को Whatsapp ग्रूप में जोइन होना है ताकि क्लास के रिकार्डिंग जो march होती है वो WhatsApp ग्रूप में यह मुझी कर सकते हैं और अब मुझे भी सेर कर सकते हैं यह प्रोड़न देड़ते हैं तो विल्यका ब्छे तो आप सभी बच्चे heading डालेंगे AP, GP and HP, ठीक है, AP का मतलब arithmetic progression, GP का मतलब geometric progression और HP का मतलब होगा आपका harmonic progression, समांतर स्रीनी, ग्रोतर स्रीनी और हरात्मक स्रीनी इनका नाम हो गया, ठीक है बटा, तो 10 तक तो AP भी थी, 11 में AP, GP, GP भी पढ़ी है हमने, अच्छा देखो, AP में, AP में क्या होता है, gap से होता है, क्या होता है, gap से होता है, पहले हलका सा knowledge दे रहा हूं, उसके बाद detail में चलता है, हलका सा, जो आप अंदाज लगा सकते होगी, sequence में, AP, GP, HP, killer boy बोड़ रहे हैं, सर, कल, हा, क्या, बहुत खराब, class हुआ था, class हुई कहां, कल जो खराब हुई थी, कल कहां हुई class, कभी ता यादो, good evening वेटा, ठीक है, देवराज बोल रहे हैं, non math student, कोई बात ने, वेटा, बिल्कुल जीरो से चलेगा, ठीक है, सर, ये chapter मेरा थोड़ा week है, पर मुझे बोरसा है कि आपके साथ strong हो जागा, आपको सो जागा, 100% guarantee, 100% guarantee, maths की 100% guarantee किसी भी chapter की, इसकी तुमें चिंदा करनी नहीं है, बस देखते जाओ, तुम classes, हा, हमारी 41th class, actual के हिसाब से 41th class ये चल रही है, है न, क्योंकि 31 दूसरे channel पर च हो चुके है, ठीक है बटा, चलो, जो भी बच्चे नए जुड़ते हैं, वो जरूर, whatsapp group और telegram में जुड़ जाना, जो की description में, ठीक है, gap sim होने का मतलब, जैसे मानलो, 2, 5, 8, 11, इन में कहे है, 3 का gap है, ठीक है, example, simple से example से पहले समझो, फिर detail में बताता हूं इसकी, ठीक है में यहां पे common difference होता है, यहां पे common ratio होता है, अगर एक 2 है, दूसरा 4 है, दूसरा 8 है, 16 है, तो यहां पे क्या हो रहा है, 4 बटे 2, 2, common difference आ रहा है, 8 बटे 4, 2, और 16 बटे 8, 2, और यहां पे difference 3, 3, 3, यहां पे होता है common difference, यहां पे होता है आपका क्या common ratio, ठीक है, अभी detail में AP भी पढ़ेंगे फिर GP भी पढ़ेंगे, HP क्या होता, ये तुमारे लिए थोड़ा नया हो सकता या आज तक समझ नहीं आया होगा, ठीक है बटा, तो ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, अगर 258 11, 258 और जो 11 है, ये किस में था बेटा, AP में था तो 1 by 2, 1 by 5, 1 by 8, 1 by 11 GP में होगा इसी को GP बोलते हैं यानि AP को जब reverse कर देते हैं 1 by 1 by 1 by 1 by करके यानि इसके denominators किस में होने चीए बटा AP में होने चीए या मैं बोलूँ अगर ये AP में है तो ये GP में होगा वाइस वर्स समझ में आरे बात होगा ये GP नहीं सरी है क्या होगी HP होगे ठीक है बटा HP होगी है समझ रहो देखो ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रहा हूं मैं मैं बोल रहा हूं कि अगर ये 2, 5, 8, 11 यहां तो मैंने क्या ले ले रखी थी एपी ले रखी थी तो उसका रिवर्स यानि वन बाई टू वन बाई फाइप वन बाई एट और वन बाई एलेवन आपकी क्या होगी जी पी होगी ठीक है क्लियर है बेटा रोजी क्लास होती है देवराज रोज साथ बज़े होती है कल मैंने आपको वीडियो बना के भेजी थी ना वर्टसप में की इस्टूडियो का जो कैमरे का जो कैप्चर कार्ड होता है वो खराब हो गया था फिर आज लेकिया आया मार् ठीक है बेटा गुड इभिण कौड इवनिंग बेटा कामरान खन सर मैंने आपको कॉल किया था बिल्कुल किया होगा काफी बच्चों का कॉल आता है चलो देखो ध्यान से gap से होता है एपी में और common ratio से होता है जीपी में और एपी की ही form जीपी होती है जब उसको reverse कर दिते हैं one by one by one by करके बहुत simple सा एक जवाब ये था APGP and HP का ठीक है बटा ठीक है ध्यान से आपको ये detail देखनी है अब APGP का जो वेटेज है वो 3 से 5 question आता है NDA में ठीक है 3 से 5 question NDA में आता है तो आपको detail अच्छे से ध्यान से समझनी है अगर 5 question आ गए तो 5 into 2.5 डाइ मार्क्स का हर एक question होता है 25 बंजे 125 12.5 नमर जेब में है क्योंकि ये chapter ये chapter है बहुत easy क्या है बहुत easy आसान है समझे रहो ना ये पढ़ने के बाद आसान होता है बिन पढ़े तो कुछ भी आसान नहीं होता ना तुम सब जानते हो अच्छे से ठीक बटा अच्छा कॉल पे आवाज ड्राउन ही लग रही थी चलो बटा आते हैं अब डिटेल में पढ़ते हैं हम arithmetic progression यानि हम पढ़ने वाले arithmetic progression यानि AP AP यानि समानतर स्रेनी क्या होगी बटा heading डालेंगे सभी बच्चे समानतर स्रेनी कोशिस करा करो कि जादा से जादा लिखने लिखते रहा करो जब मैं पढ़ा रहा हो तो आपको introduction भी देता हूँ तो लिखते रहा करो ठीक है ठीक है ठीक है बटा लिखते रहा करो detail में ठीक देखो ध्यान से मेरी बात सबसे पहले सुनूँगे, सबसे पहले मैं इसे ऐसी बता दो आपको, detail, AP की अगर बात करूँ, यह बाली लगे, AP की अगर मैं बात करूँ, समानतर सरेने की बात करूँ, तो simple जो AP अगर मान लो है कोई, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा A1, A2, A3, A4, डॉट, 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 यह क्या है, 1, 2, 3, 4 चल रहा है, कहां तक मालो, N तक natural number चल रहा है, ठीक है, यह आपका हो गया first term, यह आपका हो गया first term, second term, third term, fourth term, इस तरीके से चला, है न, fourth term तक चला, तो जो first term है, ध्यान से समझने हैं बटा, first term, इसको या A बोलो, या फिर A1 बोलो, A की बात है, A बोलो या A1 बोलो, ध्यान से समझना, networking, ठीक है बटा, A1, ठीक, अब दूसरी चीज, second term, A2, third term, A3, fourth term, के लिए रहे इतना, यह इसमें कुछ भी नहीं था समझने के लिए जाता, अब देखो, अब ध्यान से देखो विटा, एक होता है common difference, common difference, क्या होता है, common difference, हिंदी में इसे बोलते हैं, सार्व अनुपात, हिंदी में क्या बोलते हैं, सार्व अनुपात, या difference, किसका दो consecutive terms का, यानि A2 माइनस A1, हम इसे बोल सकते हैं, A3 से A2 कटाएंगे, तो भी common difference आएगा, ऐसे dot, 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 कोई भी दो, जो terms हैं, उनका difference जब आप लोगे, ठीक है? यह क्या लिख रहा है अनुराग? ब्लर हो रहा है? ब्लर नहीं हो रहा है बिटा, वहाँ से उरहा होगा, वहाँ से आपके network की problem है, कोई ब्लर नहीं है, clear है, एकदम, एकदम clear है, चलो, ध्यान से देखेंगे सबी बच्चे, है ना, gap, दो conjugate terms का gap, कोई common difference बोलते हैं, a, n, minus, उससे एक पिछले का, यह आपका हो गया, बटा, common difference, ठीक है? इतनी सी बात clear है, अब देखो, first term हो गया, आपका a, ध्यान से समझना, second term हो जाएगा, a plus d के साथ, यह first term हो गया, a1 या a, यह second term हो गया, बटा, a plus d, यह नि, first term के साथ common difference d, इसको d से denote करते हैं, common difference d, अगर जोड देते हैं, इसमें तो इस second term आ जाता है, ठीक है, ध्यान से समझना, और जो a3 हुआ, यह हुआ, आपका a2 के साथ जब d जोड़ेंगे, a4 तब आएगा, जब a3 के साथ d जोड़ेंगे, अब अगर इसे आगे further भी solve करूं मैं, तो यह तो इतना है रहेगा, यह आप लिख सकते हो, a2 की ज़एगे a plus d रख सकते हो, a plus d plus d, तब ही तो होता यह a plus 2d, ठीक है बटा, a plus 2d, और यह a3 को a plus 2d लिख दिया, उपर से a3 की value यहाँ पे लिख दिया, a plus 2d और d है, यानि a plus 3d हो गया, अब similarly हम अगर बोलेंगे a5, तो आप बोलोगे यार a plus 4d यहाँ पे आना चीए, क्या होना चीए, a plus 4d यहाँ पे आना चीए, अगर a6 लिखूँ, तो a plus 5d यहाँ पे आना चीए, ऐसी चलता रहेगा, अगर मैं 51 term भी निकालना चाहूँ, तो मैं लिखूँँगा सीधा-सीधा a plus 49d, जहाँ पे a आपका क्या है first term, और d आपका common difference है, यानि n-th term का जो formula हुआ, n-th term का जो formula हुआ, a n वो हो जाएगा आपका a first term, plus n minus 1, जितने भी n होगा, उससे a कम कर दिया जाएगा, देखो कम किया रहे हैं, यहाँ 50 था तो यहाँ 50 हो गया, ठीक है, तो यह आपका हो गया, a plus n minus 1 into d, बहुती simple सी बात, मैंने अभी तक आपको बताईए देखो, ध्यान से दुबारा देखो, यह कोई a p है, है ना, यह कोई a p है, a 1, a 2, a 3, dot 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 dot, कहां तक, a n तक, उसके बाद first term है, a या a 1, ठीक, common difference, कोई भी दो terms का difference, आप ले सकते हो, बना बिटा, एक formula आमारे पास और बना क्या, कि a n का जो formula बना, कोई भी terms का जो formula होगा, a plus n minus 1 into d बनेगा, जो कि आप सब जानते हैं, ठीक है, जो कि आप सब जानते हैं, निकलता ऐसे, यानि, मुझे कभी पूछा गया, कि आपके पास कोई है, 2, 4, 6, 8, dot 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 infinity तक, है ना, dot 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 infinity तक, तो यहाँ पे 25 टम क्या होगा, 25 टम क्या होगा, 25 टम क्या होगा, तो आप बोलोगे, a 25 की value निकालोगे, आप सीधा सीधा, a plus 24 d, क्या लिकालोगे बटा, a plus 24 d, a का मतलब first term, यानि 2, plus 24, d का मतलब, d का मतलब बटा होगे, इन दोनों का gap, चार में से 2 का gap, कितना है आप 2, यानि यह होगया, 2, plus 24 दोनी, 48, यानि 48 और 2, 50, यानि 25 टम आपका, कितना होगे बटाब 50, तो आप डाइरेक कोई भी term, एन वाट टम, कोई सा भी निकालना होता है, जब, जब एन वाटम, कोई सा भी निकालना होता है, तो, सिंपल सी बात है, कि आप सीधा लिखोगे, a, n, equals to a, plus n, minus 1, into d के लिखने की ज़रत नहीं, 25 यह तो 24 d हो जाएगा, 30 होता तो 39 d हो जाएगा, ठीक है, इतनी सी बात, क्या clear है सभी बच्चों को, ठीक है, यही बात आपको detail में, यहाँ पे समझा रखी है, जो नूट बनाने के काम आएगी आपके, ठीक है बड़ा, a1, a2, a3, dot, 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 an, ठीक है, clear दिख रहा है सभी बच्चों को, I hope की सबको clear दिख रहा होगा, ठीक है बटा, चलो देखो, ध्यान से देखेंगे, a, a plus d, a plus 2d, dot, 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 an तक, first term a है, common difference d, कोई भी दो consecutive terms का, difference, common difference होता है, और nth term, nth term आपका हो गया बटा, an, है न, nth term क्या होता है, an होता है, ठीक, clear है, फातर अफ सिक्वेंस एंड सिर्जाब है, जी एस नहीं पढ़नी है आप है, हम वो, समझ रो ना, गणित सीखनी है, हमें आनी जी है, एक्च्वल में गणित, समझ रो बटा, समझ रो, आहा, शार्ल फ्रेंड इस गॉद्स दिल, टी एन लिखो या, एन लिखो आना, ए प्लस एन माइनस वन इंटो डी, यह हमने अभी बताया था, ठीक है, दूसरा, सम अफ एन टम्स, ठीक है बटा, यह यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुई है, यह 2 ए होगा, होगा ना बटा, यह क्या होगा, 2A होगा, ठीक है, सन एककोश टू, एन बटू, 2A प्लस एन माइनस वन इंटो डी, ठीक है, और सन का दूसरा फॉम्मला, एन बटू, ए प्लस एल, वेर एल इस दे लास्टम, एल क्या है, लास्टम है, ध्यान रखना, सम उफ एन टर्म्स होता है, ए प्लस लास्टम, फर्स लास्टम, इंटो एन अपॉन टू, एन इंटो, ए प्लस एल अपॉन टू, आपका फॉम्मूला होगा, इतनी सी बात, सभी बच्चों को क्लियर है, ठीक है, अब एक वर्ड आया, अर्थमेटिक मीन, ध्यान से देखना बटा, एक वर्ड आया, आपके पास अर्थमेटिक मीन, वैन एवन एटू, एटू, एट्री आर इन एपी, जब कोई एपी है, जब कोई समांतर स्रेनी आपके पास है, तो आप अर्थमेटिक मीन, arithmetic mean को average भी बोलते हैं बटा हम यहाँ पर क्या बोलते हैं average यानि आसत समझे रो तो आसत कैसे निकलता है total sum upon total number है ना total sum upon total number ही तो निकलता है क्यों हो वही total sum upon total number ही निकलता है ठीक तो arithmetic mean होता है total sum सबको जोड़ दिया a1 a2 a3 है ना सबको हमने क्या कर दिया जोड़ दिया a1 a2 a3 a4 डॉट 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 अन तक और जितने भी n होगा उससे क्या कर देंगे हम divide कर देंगे तो यह arithmetic mean होगा ठीक है जैसे आपने पढ़ा होगा कि दो number a और b मान लो दो number a और b arithmetic mean of a and b are in a p दोनों को जोड़ के divide by जितने भी हैं वो दो ही तो है n की जगे तो a plus b by 2 आपका हो जाएगा क्या आपको clear दिख रहा है इतना ठीक है हाँ ठीक है बढ़िया कोई दिक्कत नहीं है a plus b by 2 arithmetic mean याद रखना है sum upon number sum upon number जितने भी जितने भी डिजिट हैं जितने भी numbers हैं उसको जोड़ देना है upon जितने वो डिजिट हैं जैसे यहाँ पर a और b दो थे तो दो से डिवाइड किया बहुत सारे होंगे तो उतने से डिवाइड आप करोगे जैसे मैं एक्जांपल के तौर पर लिखूँ एक्जांपल के तौर पर लिखूँ कि अच्छे चौबिस और च्छे तीज बटे पांच शे आपका अर्थमेटिक मीन यहाँ पर आ जाएगा तो मुस्टली दो दो का ज्यादा तर यूज होता है कुईशन में एकदम डायक्ली नहीं पूचता गुमा फिर आगे कुईशन पूचेगा जहां पर यह नेट खतम होन इतनी सी बात के लिए रहें आगे आते हैं आगे आते हैं ऑर अगर में में होता तो में यह तो जो यह करने की आपका तरीका होता है आप ऐसे लिख सकते हो A A plus D और A plus 2D एक तरीका तो यह है आपका है ना जब तीर नमर होगा तो फर्स्ट ये उसके साथ D जोड़ोगे A plus 2D ये तो हमने बताया था ये introduction में चला था लेकिन जब question करना होता है तो दिक्कत ना हो इसके sum भी करना पड़ता है कभी तो यहां पर यह लिया करो यहां पर mistake हो गई A minus D A और A plus D ये आप लिया करो ताकि वहां पर question करने की सहूल है तो अभी आप detail देखते जाओ और note बनाते जाओ साथ साथ ठीक है पेडिया भी आपको मिल जाएगी no worry बट जो handwritten notes में बात होगी न वो किसी में नहीं होती आपक रिखर निकालना है बटाना एंड ले निकालना सेर के मूँ से कुछ निकालना होगे इतना जिगरह आपके पास ओना चाहि है इतनी हमत पेसिंस आपके पास इतना होना चाहिए defense में जाने के लिए कि मतलब कोई आपका होउंसला तोढ न पाए हैज न ऐसी officer तोणने बना दे कि या टीचर बनना है मुझे अगर तो मुझे ये कुछ करना पड़े किसी भी काम को आपको लाइफ में करना है लाइफ में ध्यान से मेरी बात एक सुनना कोई भी आप काम करो कोई भी करियर हो कोई भी करियर हो उसको बनाने के लिए आपको रखना है patience, सबसे ज़्यादा आपको patience रखना है ध्यारिय, ठीक है, और उस काम को पाने के लिए पहली चीज, time management, time management का मतलब मेरा यहाँ पर यह है, कि आपका time fix जोना चाहिए हर काम करने का, आप कब सोते हो तो daily उसी time पे सोना है, आप कब जागते हो daily उसी time पे जागना है, और सबसे ज़्यादा जरूरी आपका health का आपको ध्यान रखना है, हेल्थ को आपको याद रखना है, कि हेल्थ नहीं होगी, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, जब मैं physical exercise नहीं करूंगा, जब मैं physical exercise नहीं करूंगा तो mentally strong नहीं हो पाऊंगा, mentally strong नहीं होंगा, तो पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा, पढ़ाई नहीं करूंगा, तो कैसे success मिल जाएगी, समझ रहो मेरी बात, तो health भी बहुत जोरी है, time management सीखना है, health देखनी है, और आपको ध्यारियर रखना है, ठीक है, और चीजों को time देना है, पढ़ने में time देना है, पढ़ेगा भाई, कोई other option नहीं है, competition सराखों पे, चरम सीमा पे, समझ रहो, चाहिए मैं अपनी बात करूं, teaching line में, चाहिए किसी बच्चे के end निकालने के लिए बात करूं, या फिर किसी के लिए भी आपको, आपको दूसरों को रौंद के आगे बढ़ना पड़ेगा, और अगर दूसरों को रौंद के आप आगे नहीं बड़े तो आपको कुचल दिया जाएगा, कोई और आपको रौंद के चला जाएगा, है ना, इसी लिए इतना पढ़ना है, इतना पढ़ना है, हर चीज होनी चीए सिर्फ पढ़ने के बीचे पागल नहीं होना चीए, आपको time से हर चीज करना ह समझ रहा है, जो भी करना है, आपके एक दिन में आपके पास, एक दिन में बेटा 24 गंटे होते हैं, ध्यान दे ना मेरी बात का, एक दिन में 24 गंटे होते हैं, ठेक है, आप एक दिन में 24 गंटे होते हैं, तो ध्यान दो यहाँ पे, माल लो दो गंटे आप डेली मूवी भी देखोगे न, तो भी चल जाएगा, ठीक है, दो गंटे मूवी भी देखोगे, दो गंटे, तीन गंटे खाने में वेश करोगे, ठीक है, दो गंटे घरवालों ने काम बोल दिया, उसमें भी वेश करोगे, ठीक है, आठ गंटे आप सोगे, उसमें भी वेश करोगे, ठीक है, तबी भी कितने हैं, दो और तिन, पाँच और दो, सात और आठ, पंदरही घंटे वे बटा भी, अभी तो रुको जरा, नो घंटे बाकी हैं, नो घंटे बाकी हैं, और मैं इसमें से बोल रहा हूँ, कि ठिक छै महिने तक, सिर्प छै मन्त आपको क्या करना है, पाँच घंटे इसमें से निकालना है, चार घंटे जो मरजी करो, पाँच घंटे सेल्फ इस्टेडी करो, और क्लास भी लेनी है, सेल्फ इस्टेडी, ये पाँच घंटे सेल्फ इस्टेडी करनी है, हर किसी को करनी है, जो थोड़ा extra talented है, extra talented का मतलब, कि इसको लगता है, बहुत अच्छा क कर सकता हूं में कम घंटों में ना फिर जल्दी करो आप शह मेने में जोब निकालने के लिए ठीक है आप तीन घंटे पड़े तो एक साल लग जाएगा एट साल भी लग सकता है दो साल लग सकता है तक एज एंडी की खतम इसी लिए पांस से छह घंटे आपको निकालना जो खुद को समझदार समझते आईक्यू लेबल टॉप पर रखने की कोसिस करते हैं कि मेरा तो आईक्यू लेबल बहुत अच्छा है मैं पांच नहीं सर ने पांच बोला था मैं तो तीन घंटे पड़के निकाल लूँगा और यह attitude मार के रह गया क्योंकि आसपास के लोग कितने हैं आप आप कितनों को जानते हो कितनों को आप जानते हो आप जानते हो बीस लोग जो एंडी की प्रपरिशन कर रहे हैं तो आपको लगता यहीं कॉमपिडिशन है भाई नहीं जानते हों जिनका लेबल और वी और यह को सबद्सक्राइब पज़ए सब्सक्राइब है कि अपने पास तो दो मंत बचा है तुम्ने दो मंत अब बचा है ना ये तो पहले सोचना चाहिए था ना कब से धल्यक्ष से जहरही है दो मंथ ज this अब बचा है अगले महेंने एकी मंत बचेगा प्र बचेगा ही कि तो थो वहीज्ड आप आपको सफलता मेरी बात मूवी देखा तो फिर माइंड मूवी में ही रहता है इसलिए देखता ही नूँ यह अच्छी बाते देखते हूं लेकिन अपने माइंड को भी तो इस्ट्रॉंग करना पड़ेगा जो बहके न वो माइंड भी क्या माइंड किसी बाहरी वात्ता औरन का फर्क आपको अगर पढ़ ला है जिन्दगी में तो दिक्कत है भाई है अगर मैं मूवी देख रहा हूं तो इंटेटेइनमेंट में घरतम गाए इमोशनल ने गुश जाओ हीरो इन से हीरो का क्या हुआ क्या केस हुआ ब्रेक अब हो गया यह हो गया उसमें थोनी गुसना है नकली चीज़ें यार वो तो बेवकुफी है मतलब वो तो इंटेटेइन करने के लिए हसाने के लिए या बीच में रैस करने के लिए अच्छी चीज़े होती है इंटेटे बढ़ जागी यूं इतने इस्टूडियो जो मैंने इस्टूडियो बना रहा है बनाया है जितने का मैंने इस्टूडियो बनाया न उतने में तो मैं पाद्टू की चीज है उसमें जादा इंटरेस्ट लोग लेते हैं आप एक बात मेरी ध्यान से सुनना, अगर किसी के स्कूल में क्लास में 50 बच्चे हैं, कितने बच्चे हैं 50 बच्चे, आपको क्या लगता है, डाटा उठा के देखना ना किसी भी स्कूल का, इन 50 बच्चों में से कितने ओफिसर लायक होते हैं कितने ओफिसर लायक होते हैं पचास में एक भी नहीं होता कभी कभी तो कहीं कहीं एक होता है बस है ना मानलो 500 में से दो ओफिसर लायक होते हैं 500 में से दो ही ओफिसर लायक होंगे हजार में से होंगे या तो पहले तो मानलो एक्जांपल के तोर पे 500 में से 2 ही लायक हैं 500 में से 2 ही लायक हैं तो यह जो 498 यह देखते हैं comedy YouTube पे और यह दो लोग देखते हैं रावत सर की math की class समझ रहे बटा यानि जो भी बच्चे भी live देख रहे न तुम इन दो मेंसे हो इन दो मेंसे हो तुम पर जो continue रहता है वो समझ रहे मेरी बात तो यह 498 में मुझे जादा फायदे दे सकते हैं अगर मैं नमूनागिरिया यहां पर करना शुरू कर दूँ अभी समझ रहे न इस जाएंगे इनके साथ भी कॉम्पेश्न करना है और कि यह तो यह देखने के लिए हदा करते हैं आप दाटा नहीं अभ यह नहीं अभ बचा आप के रखो न उसी के लिए डाटा बचा करको जो काम की चीजे थीक है मूवी देखने में उटपटांग चीज़ें देखने में क्यों टाइम वेस्ट करते हो यार ठीक है किलेर है चलो ठीक है इतनी सी बात यहां पर हम थे यहां नहीं थे हम थे यहां पर आप ठीक है बटा चलो अब कुछ चीज़ें इंपॉर्डट जो डायरेट्ली 2019 में तो इस थियोरी जो यह पेज यह स्लाइड मैंने लगा रही है इससे 2019 में कोशन पूछा गया था ठीक है क्या कोशन पूछा गया था देखो यहां से दिखेंगे सभी व्यारे देखो उससे रिलेटेड अब हाँ यह वाली चीज मैंने आपको नहीं बताई यह दी हो गया था और अगर चार एजियों करने आपको एपी में तो यह चार होगे और पांच एजियों करने तो यह उससे क्या होता है वैसे तो आप सिंपल ऐसे भी कर सकते हो इसको एजियों क के लिए रहा सभी बच्चों को चलो अब देखो इधर यह क्या लिखा हो यह इतनी बड़ी यहाँ पर कोई बात नहीं इस थेओरी को देखते हैं if the same number, same quantity, quantity, quality नहीं हो quantity में से गोई थी, okay, we add it to or subtract it from all the terms of an AP, resulting term will be AP but with the same, with the same common as before as before पूरा एक साथ है, इस लाइन का मतलब क्या है पहले ध्यान से समझेगे, जो यह वाली लाइन है ना बटा, पहली लाइन, इसका मतलब समझते हैं सबसे पहले, यह बोल रहा है, अगर कोई AP है, जैसे मैंने लिया, चार, आठ, बारह, सोला, यह मैंने लिया, यह मानलो एक AP है, ध्यान से मेरी बात, सुझना बटा, यह बहुत important बात बता रहा हूँ, यह direct question आते हैं, ठीक है, यह direct question आते हैं, अमन परजापती बोलें, तब है ठीक नहीं है, फिर भी खलाज दिख रहा हूँ, बहुत अच्छी बात हैं, पर इस वीरता का बखान नहीं करते हैं, ठीक है, वीर अपनी वीरता का बखान नहीं करते हैं, silent work करो, इतना silent work करो कि जिस दिन फूटे तुमारे success ना, दुनिया को पता चल जाए, ऐसा कुछ आपको करना पड़ेगा, ठीक है, अगर यह AP में, इसके प्रतियक टर्म से मैं अगर मान लो कुछ माइनस कर लेता हूँ, ठीक है, इसमें D आपको कितना दिख रहा था, 4, इसमें D कितना दिख रहा था, 4, अगर मैंने इससे कुछ माइनस कर लिया, तो यह बचा 2, 6, 10, और आपके पास 4, यह बचा, तो यह भी AP में ही होती है, यह बात ही बोल रहा था, और जो common difference है, वो सीम रहता है, कितने रहता ह से सुनो, दुबारा से, अगर कोई AP में के प्रतेक टर्म में से, इच टर्म में से कुछ माइनस किया जाए, कुछ भी, सब सेम सेम माइनस करना है, तो भी AP ही रहती है, और common difference सेम एस बीफोर रहता है, यही बात तो यह बोल रहा था, देखो यहां पे, if the same quantity be added to or subtracted from all the terms of an AP, the resulting term will form an AP, जो resulting आएगी मतलब जो दूसरी आएगी नई वाली वो भी AP ही होगे, और but with the same common difference, ठीक है, but अटा दो क्योंकि अजीब लग रहा sentence, क्योंकि सेम रह रहा है, with the same common as before, common difference लिख देना है, ठीक है, पेडियाप आपको मिल जाएगे, टेंसर नहीं है, क्या इतनी सी बात clear है, clear है, बहुत बड़िया, ठीक, दूसरी चीज़ देखो यहां पर, if all the terms of an AP, किसी AP के सारे term में से, be multiplied or divide by the same quantity, किसी same quantity से divide ही या multiply करते हैं, the resulting term will form an AP, तो भी AP ही बनती है, but with a new common difference, पर common difference नहीं आ जाता है, क्या होता है वो, which will be the multiplication division of the old common difference, अब देखो मैं बता जेता हूँ आपको, देखो, ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, जैसे इस बार मेरे पास मैंने बोल दिया, 4, 8, 12 और 16 था, यह AP है, और common difference यहां पर कितना है, 4 है, सभी को दिख रहा है, clear, बढ़िया, अगर मैं divide कर दूं 2 से, divide by क्या कर दू divide by 2, किसी नम्मर से divide करा, तो यह जागा, दो दुनी, 4, 2, 2, 8, और 2, 12, 2, 8, 16, हैना, तो यह भी तो AP है, देखो, यहां पर difference 2 का है, सब में चल रहा है, लेकिन difference देखो, difference कितना है, difference कितना है, 2, हैना, इसका मतलब क्या बोल रहा है, कि अगर divide करते हैं, किसी सेम नमर से, तो और इसी से divide, common difference भी यहां divide by 2 होगे, चार बटे, 2, 2 आगे, common difference भी change हो जाता है, उपर common difference नहीं हो रहा है, यहां पर change हो रहा है, multiplication में भी कुछ ऐसा ही case है, multiplication अगर मैं करूं इसका, देखो, 4, मेरे पास AP थी, 4, 8, 12, और 16, यह AP है मेरे पास, difference यहां पर कितना है, बटा, 4 है, ठीक है, देखना द्यान से, अब multiply करो, into 2 करों पूरे से, तो यह जगा 8, 16, है न, और यह 12 दोनी 24, और 16 दोनी 32, तो यह भी क्या AP है, देखो, यहां भी 8 का गया पर, यहां भी 8 का गया पर, यहां भी 8 का गया पर, तो यह AP है, common difference देख लेते हैं, common difference कितना है 8 का, कितना है 8 क तो यह भी तो 2 से multiply हो चुका है, समझे रो, क्या 3 चीज हमने पड़ी, उंगलियों पर नीचे चीज है, 3 चीज हमने पड़ी, क्या-क्या चीज हमने पड़ी, पहली चीज, कि अगर किसी AP के प्रतेक टाम, हर एक इच टाम में से कुछ माइनस या कुछ पलस कर दिया जाए, तो भी AP ही बनती है, नई वाली, और common difference भी सेम रहता है, AP बने की common difference भी उतना रहा जितना था, दूसरी चीज क्या थी, कि कि किसी भी AP से अगर कोई number को multiply या divide किया जाता है, तो भी AP ही बनती है, बट common difference भी उसी number से multiply या divide हो जाता है, इसके example हम already कर चुके हैं, ठीक है से divide करो, चार से divide करो, किसी से भी करो, किसी से भी आप divide करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है बटाओ, समझ रहो, clear है इतनी सी बात, ठीक है, चलो, अगला topic आ चुका है, जीपी, ठीक है, समझ रहे, समझ रहे, समझ रहे बात, सर, I join today, your live classes, so I want to know about how many topics were completed, we have already done trigonometry, angle and deer measurement, height and distance, inverse of trigonometry, complex number, quadratic equation, permutations on combination in other channel, we have already done 31 lecture in other channel, named defense sikcha, defense sikcha नाम से channel है, जिसमें 31 lecture, जीप की उडान भाई, रावत सर नाम से, उसमें 31 lecture हो चुके हैं, उसके बाद ही, यहां इस channel पर महेंग रावत के, इस channel पर महेंग रावत नाम से, यहां पर एक से फिर से शुरुआत हुई, फिर से chapter सुरुआत हैं, chapter वहीं से आगे बढ़े, फिर यहां पर set relation function हो है, और दूसरा यह AP and GP है, तो इसका मतलब total 41th lecture, 41st, 41th lecture हम पढ़ रहे हैं आज, तो आज की class का यह यहां के इसाब से 10 वा लेक्चर है and वहां के total मिला के जो इस NDA2 2022 के लिए हम पढ़ रहे हैं, उसको मिला के 41th lecture है, जो बच्छे पुराने जुड़े हमेरे साथ, उमको detail पता है, ठीक है बटा, चलो, अब आप लिखो geometric progression, क्या लिखोगे आप अब geometric progression, ठीक है बटा, geometric progression में का मतलब होता है गुणोतर स्रेनी, क्या होता है हिंदी में इसका मतलब, गुणोतर स्रेनी इसका मतलब होता है, ठीक है, गुणोतर स्रेनी इसका मतलब होता है, अब ध्यान से सभी बच्चे, प्यारे बच्चे सुनेंगे और हाँ जो भी बच्चे नए जूड़ते हैं उनको जरूर से वट्सप ग्रूप और टेलिग्राम ग्रूप में जूड़ना है जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ ठीक है तो यह कोई मान लो एपी है यहां पर यहां पर क्या होता है इसमें कॉमन रेश्यो होता है एक में कॉमन डिफरेंस था यहां पर क्या होता है यहां पर कॉमन रेश्यों यहां पर होता है और कॉमन रेश्यों यहां पर रखी है कोई बात नहीं हम इस प्रिंटिंग मिस्टेक को ठीक कर देंगे ठीक है क्या हो गए यहां पर ए एन अपॉन ए एन माइनस वन यह कॉमन डिफरेंस का फर्मुला हो गया एक तरीके से जनरल फर्म हम इसे बोल सकते हैं ठीक है हुआ है कंप्लीट ठीक से लिखो क्या बूलना चाहरे रेड़ी साब अरे नलायक तुम स्पेलिंग मिस्टिक निकालते रहो दूसरे की तुम भी पिटोगे मरसे हैं यहां पिटने का उप्सन तो है नहीं ब्लॉग माने का उप्सन है मेरे पास बस दूसरों के कमेंट पर को ठीक चलो देखेंगे सभी वच्चे ध्यान से अब देखो बिटा ओन अने ट्रम ठीक है कहां तक चलता है अने ट्रम तक इसको तो लिखो ही मत जरत ही नहीं इसको लिखने की ए हो गया आपका फॉस्ट ठीक है अने ट्रम हो गया आपका ए अप्स पाऊर एन माइनस बन ठीक अब SN, SN का फॉर्मला यहां पर क्या होता है, SN का मतलब होगा Sum, Sum of GP, GP का फॉर्मला Sum का होगा, SN इकोश्चु A आपका और N-1 अपॉन R-1 जब R-1 से बढ़ा होगा, और SN इकोश्चु A यह रिवर्स हो जागा, 1 इदर चल गया, यहां से भी 1 इदर चल गया, तो GP का फॉर्म तक अगर डन है बेटा, तो एक बार J-K-U आप लिख दोगे, एक बार J-K-U आप लिख दोगे, फड़ा फड़ से की आप हाँ हो, जो उसमें हो, फड़ा फड़ से J-K-U लिख दो, वेरी गुड, नितिन यादो, नो शर, क्या प्रॉब्लम है बेटा, नितिन, क्या प्रॉ में मिर से गनित के मांगा करो ने तो, सोनु वर्मा, J-K-U, J-K-U, वेरी गुड, बहुत बढ़ बढ़िया, वन्स अगें, नितिन यादो, बोल रहा है, वन्स अगें, गाना चलदा ना, वन्स अगें, चलो देखो ध्यान से, कुछ लिए, एपी में, कॉमन रिशो से होता है, जैसे मानलो, आपके पास है, जैसे मानलो, आपके पास है, टू, फॉर, या थिरी से सुरू कर देते हैं, और ट्वैल्फ, और चॉब्श यह ऐसे चला, तो रिश्यो से में, कॉमन रिश्यो क्या होगा बटा, कॉमन होगा, ठीक है, जैसे चैवाई, तीन भी आपका दू हुआ, बारव रवाई, छैवी करेंगे, तो भी दो हुआ, चॉब्यस वाई, बारा करेंगे, तो भी क्या हो एक से बड़ा होगा R, R का मतलब common ratio, तो यह वाला formula, otherwise यह वाला formula, ठीक, clear है, अब A, B, R, N, G, P, then geometric mean, GM का मतलब क्या हो गया बटा, geometric mean हो गया है, क्या हो गया geometric mean, यह कैसे आता है सर, यह ऐसे आता है सर, देखो कैसे आता है बटा, देखो बटा कैसे आता है, देखो ध्यान से द detail बताने वाला हो आपको, ठीक है, देखो, अगर A, और B, और C है तीन नमर, इनका मुझे geometric mean निकाल, mean का मतलब ही होता है, बीच का, mean का मतलब क्या होता है, बीच का, या फिर अगर यहां पर निकालना है, तो बीच के साब से B की value निकलेगी, A, C की form में, वो होगी root of A, C, ठ ठीक है, देखो, द्यान से देखो, आप लिख सकते हो कि B by A, R निकाल सकते हैं, ऐसे, यह आर निकालना का तरीका, B by A, और यही तरीका होगा, C by B का भी, होगा, C by B का भी, अब यह दोनों सेम है, अगर, तो आप इसे लिख सकते हो, B square equals to A, C, B square equals to A, C, लिख सकते हो, यानि B के value आगे, आपके root of A, C, समझ में आरे बात, root of A, C, इसलिए दो नमर, जैसे, A और C का जो होगा, वो root of A, C होगा, A भी होगा, बहुत सारे होगे, तो nth root of A बने टो, nth का मतलब, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे तो दो है, इस root का मतलब, यहाँ पे क्या होता है, twice root of, अगर तो तीन नमर होंगे, तो thrice root of होगा, समझ रो, जैसे मैं बोलूँ कि इसका arithmetic निकाल लो, 2, 3, और 5, है न, 2, 3, और 25, इसका, इसका geometric mean मुझे निकालना है, तो आप बोलो कि सर, cubic root of, 2, 3, 25, आप बोलो कि क्यूबिक root of, 3 है न, इसलिए यहाँ पे 3 है, 4 होते तो यहाँ पे 4 तो आप लुते 25 निया 75 दूने 500, है न, 500 होता, तो 500 का cubic root आप निकालते हैं, डंडे खींच के निकालते हैं, यहाँ उसका होता है, समझ रहाँ न, इतिसी बात के लिए, यह इसको अगर बनानी, योग्या बनाना है, तो आप बोल सकते हो, 9 गुणा, 9 गुणा 9, है न, तो 9 गुणा 9 का cubic root कितना हो जाएगा, बटा, कितना हो जाएगा, 9 गुणा 9 का cubic root डाइरेक्टी लिख सेते हैं, कितना, 9 हो गया, तो यह आपका अंसर हो जाएगा, समझ में आरे बात, अगर यह नहीं होंगे नम्मर तो, मतलब ऐसा नम्मर आएगा, जो क्यूबी क्रूट निकालना, उसका पॉसिबल होगा, नहीं होगा, तो फिर डिंडे की इसके आप सभी को पता है, ऐसा ऐसे करके, निकल जाता है, ठीक है, आसान सी बात थी, अब यह क् चीज हमारे सामने आ चुकी है, यह, हाना, देखेंगे ध्यान से बटा, सभी बच्चेई से, देखो, सम उफ इन्फाइन जोमेंटिक प्रोगरिशन वन, यह चीज बड़ी इंपॉर्णन है, माइनस वन से लेके वन के बीच, ठीक है बटा, यह परपंडिकुलर कहां से ठीक सब्सक्राइब जियन से देखो, यह वाली लाइन दियांस देखो, माइनस वन से चोटे होने चाह और माईनस वन से बड़ाया मात वन तक समझड़ो। समझे रो माइनस बाइन वन से लेकर वन तक प्षिक बीच में होता है याणि माइनस वन बटा प्रेव्ट आयगा और कॉमवन में छोटा प्रेव्ट आए एक तो से रिलेशन फंक्षिन विच्छ से बढ़ा थैसरी का यह चीजे मतलब यह है कि माइनस वन इंक्लूड है आठ जब माइनस वंगा तो भी इंफिनिटी का यह फॉम्ला लगा और वन से छोटे कोई भी हो जास दो माइनस हाफ हो गया जीरो पॉइंट फाइफ हो गया समझगो यह चीज है और क्या हो गया बट आपका common ratio क्या इतनी सी बात सभी बच्चों को clear है क्या इतनी सी बात सभी प्यारे बच्चों को clear है बिल्कुल clear है आप देखो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो अगहें फॉबाटिति किसी इक साइघ बट नहीं वाला जो ट॑म बनेगा घय बनेगा इक स्थ ग्रेटर्टर थन और इफ्टिक का फ्रमयला नहीं बता सकते है अगर मैं बोलू कि greater than only two four six eight इसकी infinity sum sum of infinity कैसे निकाल दोगा sum नहीं निकाल सकते है ना इसी वज़ा से ठीक है बटा चलो result will be gp gp होता है same common ratio as before common ratio भी कह रहता है same यह learn करना है आपको assuming three three teams terms of gp assume कर रहे होते हैं जब तो यह तो common सी बात है बट आपको यह लेना है a upon r,a क्योंकि इन दोनों का divide भी करोगे तो भी r आ रहेगा है देखो a upon a upon r यह r उपर चाहेगा a से a cancel हो जागा तो भी common ratio आ रहे होते हैं तो इसलिए जब अपने आपसे assume कर रहे होते हैं इससे क्या फाइद होगा कि जब इसका multiplication करोगे तो a cube सीधा आपके पास आएगा r से r के अज़र जागा a cube की value आपको कुछ दे रखी होगी a cube की value आपको कुछ दे रखी होगी किलर है सभी बच्चों को ठीक है four times होगा तो आप ऐसे लोगे बटा four times होगे तो आप assume ऐसे करोगे कोई जीपी नहीं देर की बोलड़ा कि चार जीपी कोई है तो आप इस तरीके अब हैं अब आ गया हार्मोनिक प्रोग्रेशन अ चुका है ध्याण से देखेंगे सभी प्यारे बच्चे तो कि हार्मोनिक प्रोग्रेशन को बोलते हैं हरात्मक स्रेड़ी हिंधी वाले जो भी नाराज हो क्योंकि हिंदी का जमाना आप गया लग sust तो पढ़ना ही पढ़ता है उप संधल नहीं होता हमारे पास अनटीय निकालना है तो इंग्लीस भी आपको आनी चैये शब कुछ आपको आना चैये क्योंकि क्यों कि बिलकुल बिटा बिलकुल बिलकुल क्यों कि आपको officer बना रहे हैं ठीक है बटा इसे सब्सक्राइब कि अगर यह होगा अगर यह पी है तो उसका रिवर्स में क्या होता है सब्सक्राइब क्या इतनी सी बात के लिए थी कि अब अध्य यहां का ऐसी याद करना है और हार्मोनिक में ऐसे एन्ट ताम मतलब कौन सा टम निकालना है ठीक है तो वन अपॉन वन अपॉन प्लस और माइनस ब्लस यह नहीं लग रहा कि जिसे आपको एपी का रिवर्स करके द पॉनौन ऑपॉन एबन मतलब एकस वन जो भी अगर एकस ट्रेक्स ठीक थ्ट तो वल्किर यहां चाहता है प्टर था कि आपको दे देना चीए था क्या एकसे एकस्ट ट्रेक्स ठीक ना एवन के टूं कि ठीक है इसमें डॉट डॉट लिखना भी ज़रूरी है एवन एटू डॉट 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 कहां तक ठीक है एक्स कहीं लिया नहीं था इसलिए मैंने चेंजर कर दिया रख सकते हो आप कोई शुट में नहीं है क्या इतनी सी बात सारे बच्चों को किलियर है वही बता वही इतनी सी बा सबसे अगर कोई साम नमर लिया हम निकाल दिया और जामर निक से बड़ा होगा फिर जा मैंतरिक और इक फॉर्म। जोमेट्रिक मीन का स्कुर्ण रिकोस्ट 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 three geometric mean निकला आपका nine और harmonic mean आपका 67 तो यह किस्में है जी पी में है नौप ते तीन भी Three और 27 भी Orthodoxены जी否 में हैं तो हम बहें सकते हैं कि geometric mean का square देखो 9 का square 27 गुना टीन के बराबर है तो यह भी 81 हो रहा है यह ज़ी 80 हो रहा है इसका मतलब यह बात एक दम सही है एक दम ये बात सही है करेक्ट है स्पस्ट है ठीक है क्या इतनी सी बात सारे बच्चों को क्लियर है हाँ भई बताओ भई फड़ा फड़ से जे के यू जीत की उड़ान ठेक है बटाँ हाँ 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 चलो बहुत ठीक तो यह एक बार आज आप घर में जाके इसके नोट्स बना लोगे अच्छे से हैंना डेटेल में आप इसके नोट्स बनाओगे समझो के पहले ओवर्विव में आपको दिया कि एपी जीपी होती क्या है ठीक है फिर डेटेल में बताना स्टार्ट किया था तो इसके लिए आपको यह नोट्स मिल जाएंगे आपको पता है पीडियाप मिल जाती है आपको दूसरी चीच आपको रिवाइस करते रहना है ठ के लिए ठीक है आपके पीडिय पता हैका रिवाइस पटा चीली प्सका देया अग ब्यूदि आपको दिख जाता है यह इकडम क्रूदि अ कि जाता है उसमें कोई इसओं नहींढ़ ओरिए अग मिलते हैं आपको कि कल सरप्लीज डौमें रेंच का कुशिंग सैंड कर देन उसके बुक में जादा नहीं है कुशियं कोई बात नहीं कोई बात नहीं का राउसी भुशे घुसा हूँ इमानदार आदमी घुसा जल्दी होता है ठीक है तो ध्यान रखना आपको अपना ठीक है चलो बटा कोईड भूबीट से बचके रहें सबी बच्छे सवास्त्र रहें ये मेरी दुआ हैं आपको ठीक है जो तीन मूल मंत्र मैंने आपको दिये हैं आज ध्यारे रखना स्वस्त रहना ये सारी चीज़ें और ये तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और टाइम मैनेजमेंट आपका अच्छा रहना चाहिए ठीक बड़ा चलो कल आपको मिलते हैं ठीक साथ बजे लव यू बाबाय टेक्या जय भारत जय है